दिल्ली में डेंगू के मामले लगातार बढ़ रहे हैं और इस साल अब तक डेंगू के बारह केस सामने आ चुके हैं। दिल्ली नगर निगम ने अभी तक 5 अक्टूबर तक के ही मामले जारी किए हैं। वहीं जिसके मुताबिक सितंबर महीने में डेंगू के छह सौ तिरानवे केस सामने आए थे, जो कि अपने आप में हैरान करने वाले हैं। इसके मुकाबले अक्टूबर के शुरुआती पाँच दिनों में डेंगू के 321 केस रिकॉर्ड किए गए। हालांकि इस साल डेंगू से अब तक किसी की मौत नहीं हुई है। वहीं इस साल अब तक मलेरिया के एक सौ तिरपन और चिकनगुनिया के नेवासी केस रिपोर्ट हुए हैं, जबकि अक्टूबर महीने में ही अब तक मलेरिया के 28 और चिकनगुनिया के 5 केस रिपोर्ट हुए हैं। लेकिन देखा जाए तो डेंगू का जो प्रकोप है वो लगातार आगे बढ़ता जा रहा है, क्योंकि इस साल अब तक डेंगू के बारह सौ अट्ठावन जो केस हैं सामने आ चुके हैं। सितंबर की बात करें तो सितंबर के महीने में सबसे ज्यादा छह सौ तिरानवे केस सामने आए हैं। वहीं अक्टूबर में 5 अक्टूबर तक का जो डाटा जारी किया गया है वो अपने आप में डराने वाला है। तो डेंगू के प्रति हमें सजग और जागरूक रहने की बेहद आवश्यकता है, क्योंकि अब सीजन वही शुरू हो चुका है। तो क्या है वीडियो पर आपकी राय, कमेंट करके बताइए और तमाम खबरें सबसे पहले देखते रहने के लिए बने रहिए InKhabar के साथ।
InKhabar चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन।